Elvish के पीने के पानी में दोस्तों जिया ने साबुन घोल दिया है। चलिए बात करते हैं घर में क्या कुछ हंगामा हो रहा है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों यहाँ पर हम देख रहे हैं कि घर के डिक्टेटर बने हुए हैं एलविश। एंड एलविश ऐसा नहीं है कि वो अपनी कोई सीमाएं लांघ रहे हैं, अपनी इस डिक्टेटरशिप में किसी से कुछ ऐसा करवा रहे हैं जो बहुत ही गलत हो, जो लिमिट के परे हो। लेकिन यहाँ पे फिलहाल जिया ने अपनी लिमिट जरूर क्रॉस की है। यहाँ पर एलविश ने जिया से पानी का ग्लास मांगा था और उस ग्लास में जिया ने दोस्तों यहाँ पे पानी में साबुन मिला के जो है वो उन्हें पानी दिया है। और जब एलविश वो पानी पीने लगे तो उनको जब स्मेल आई तो वहां पर उन्होंने जिया से पूछा तो जिया साफ मुकर गई। उन्होंने कहा कि हाँ पानी से स्मेल तो आ रही है, तो पानी का ग्लास जो है ये धोया नहीं होगा किसी ने अच्छे से। जिया ने साफ इनकार कर दिया मानने से कि उन्होंने साबुन मिलाया। और उसके बाद अभिषेक ने यहाँ एलविश के लिए स्टैंड लिया और कहा कि अगर आपको पानी नहीं देना था तो साफ मना कर देते, लेकिन किसी के पानी के साथ, किसी के खाने पीने की चीजों के साथ ऐसा करना वो बिल्कुल भी सही नहीं है। और एलविश को भी यहाँ पर बहुत गुस्सा आया और एलविश ने कहा कि हमारे यहाँ ये चीजें धर्म का काम होता है, किसी को पानी पिलाना, अगर आपको नहीं पिलाना था तो आप मना कर देते। लेकिन यहाँ पे जिया ने भड़कना शुरू कर दिया और फिर एलविश ने कहा कि हमारे माँ बाप ने हमको ऐसा नहीं सिखाया है, आपके घर में पीते होंगे साबुन वाला पानी। जिस पर जिया ने कहा कि आप मेरे परिवार पर नहीं जा सकते, आप मेरे माँ बाप पे नहीं जा सकते। तो यहाँ पे ये लड़ाई फिलहाल बढ़ चुकी है, देखते हैं आगे क्या होता है। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।